नमस्कार दोस्तों, ASB news India के डिजिटल पैनल आपके अपने फेसबुक page, YouTube channel amrish baliyan पर आप सबका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। Muzaffarnagar और बिजनौर लोकसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार को गति देने के लिए आज राष्ट्रीय लोकदल अध्यक्ष जयंत चौधरी Muzaffarnagar आ रहे हैं। इस वक्त हम लालू खेड़ी है, सैकड़ों की तादाद में ट्रैक्टरों का लंबा सैलाब यहाँ देख रहे हैं हम। जयंत चौधरी आने वाले हैं और केंद्रीय मंत्री और Muzaffarnagar से तीसरी बार अपनी किस्मत आजमा रहे संजीव बालियान जी हमारे साथ में है। तो मंत्री जी, ठीक दस दिन का समय अब शेष रह गया आप मतदान में, किस तरह का माहौल आप देख रहे हैं?
2014 लगता है, कल मैं जिस क्षेत्र में था ऐसा लगता था कि मैं 2014 का चुनाव लड़ रहा हूँ। एक तरफा माहौल, सर्व समाज एक साथ खड़ा है, तो और सबके मन में एक इच्छा है कि इस बार ऐसी जीत दर्ज करनी है। पश्चिम उत्तर प्रदेश में पूरे में ऐसी स्थिति है, भारतीय जनता पार्टी एक तरफा जीत रही है।
अच्छा, जयंत चौधरी जैसा शाहपुर में मंच से कह के गए कि प्रतिष्ठा दांव पे है, उसके बाद अपने चुनाव में आप कितना अंतर महसूस कर रहे हैं? खासतौर पे आरएलडी की जो वोटर है, कार्यकर्ता है, इनकी कितनी सपोर्ट आपको मिल रही है?
शत प्रतिशत सपोर्ट है। निचले स्तर पर, गांव के स्तर पर भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल के कार्यकर्ता मिलकर काम कर रहे हैं और सब एक हो चुके हैं। पता ही नहीं लग रहा कौन राष्ट्रीय लोकदल में और कौन भारतीय जनता पार्टी।
कल हमने बिटावदा देखा, सारे प्रधान, जितने भी प्रधान, पूर्व प्रधान, आने वाले प्रधान सब एक मंच पर आ, आ रहे हैं। और मंच से तो ये बात भी कही कि आप शायद बिटावदा में किसी दूसरी पार्टी का आप बटन ही शायद दबे।
अब तो ऐसे बहुत से गांव आपको मिलेंगे, आप चुनाव को नज़दीक आने दीजिए, बहुत से गांव ऐसे मिलेंगे जहां बहुत जगह किसी दूसरी पार्टी का बटन नहीं दबेगा।
आपके सामने प्रत्याशी है हरेन्द्र मलिक जी, का कह रहे हैं कि अब प्रशासनिक मशीनरी का दुरुपयोग हो रहा है, थानेदार लोगों को बुला कर डरा रहे हैं, धमका रहे हैं।
किसानी बिल्ली खंबा नोचे, यही कह सके। चुनाव जनता का है, ये Muzaffarnagar है, यहाँ कोई किसी से नहीं डरता। यहाँ सब जो करते हैं प्यार में, अपनी सोच के साथ करते हैं। ये ऐसी जगह नहीं है जहाँ कोई डर जाए।
मलिक साहब कह रहे हैं भाई कुछ उद्योगपतियों को, किसी ठेकेदार के लिए भी कह रहे हैं कि भाई पैसा मत बहाओ।
देखिए, अभी तो कुछ बने नहीं। जब हुआ करते थे शहर का व्यापारी और शहर का बिजनेसमैन उस माहौल को याद कर रहा है आज भी। और जब अभी से ये हाल है चुनाव लड़ने में, तो सोचिए आगे क्या होगा। अभी तो बंदर के हाथ में उस तरह आया ही नहीं है, उस तरह आ जाएगा तो बंदर किस किस के मारेगा, ये जनता अपने आप तय करेगी।
राम मंदिर को लेकर एक बयान भी वायरल हो रहा है मलिक साहब।
मुझे पता नहीं, उन्हें यही नहीं पता कि सांसद की सीमा क्या होती है, ताकत क्या होती है, या सांसद के काम क्या होते हैं। Muzaffarnagar का सांसद का प्रत्याशी राम मंदिर छीनना चाहता है, जो 500 साल में राम मंदिर बना है, जो करोड़ों देशवासियों की भावनाएं जहाँ जुड़ी हुई हैं, उसके बारे में ऐसा कहने की हिम्मत तो आज तक किसी ने नहीं की। इनकी मानसिकता इस बात से स्पष्ट होती है कि वोट बैंक की राजनीति में किस हद तक नीचे गिर सकते हैं कुछ लोग। ये बयान उसी का वो है।
योगी जी आ रहे हैं कल सरधना क्षेत्र में और चौदह तारीख में शायद उनका दूधली में सॉरी चरथावल क्षेत्र में प्रोग्राम है। एक समाज विशेष में कुछ नाराज़गी देखने के लिए मिल रही है पिछले दिनों से, खासतौर पे मैं खुल के ही पूछ लेता हूँ राजपूत समाज के लोगों में। लग रहा है मान आ, मना पाएंगे आप लोग?
देखिए, पहली बात तो व्यक्ति नाराज होते हैं, समाज नाराज होता है, बार बार कहता हूँ। तो अगर कुछ व्यक्ति नाराज हैं, बातचीत होंगी। भारतीय जनता पार्टी के मूल रूप से वोटर हैं कुछ व्यक्ति, क्योंकि कोई भी व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि सारा समाज मेरे कहने से जाएगा, और किसी ने किसी को अधिकृत भी नहीं किया होता कि आप ही अधिकृत घोषणा करेंगे सबकी। तो कुछ व्यक्ति नाराज हैं, मुझे लगता है कि जिस दिन तक चुनाव आएगा मोदी जी और योगी जी के देख के सब ठीक हो जाएगा।
तो बड़ी बात मंत्री जी कह रहे हैं, कह रहे हैं कि नाराज़गी जो है वो भी दूर हो जाएगी और कह रहे हैं कि पूरा समर्थन उन्हें मिलता जा रहा है। और जिस तरीके से जयंत चौधरी जी ने कहा शाहपुर की रैली में कि प्रतिष्ठा दांव पे है, उसके बाद मंत्री जी कह रहे हैं कि उन्हें राष्ट्रीय लोकदल के चाहे नेता हो, चाहे कार्यकर्ता हो, चाहे वोटर हो, सबका शत प्रतिशत सहयोग मिल रहा है और जीत सुनिश्चित है।